गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है 16 जुलाई 2021 और हम लोग करने वाले हैं the Indian Express के न्यूज़पेपर के एनालिसिस। देखते हैं आज हम कौन-कौन से टॉपिक करने वाले हैं। पहला टॉपिक रहेगा, देखिए पेज नंबर मैंने साइड में दिया हुआ आप देख सकते हो, और वैसे भी इसकी पीडीएफ मैंने आपको प्रोवाइड करवा दी है, व्हाट्सएप पे भी प्रोवाइड करवा दी है और टेलीग्राम पे भी प्रोवाइड करा दी है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो। पहला जो हम लोग पढ़ने वाले हैं that would be about the seditious law. Supreme Court ने केंद्र को डांट भी लगाई है और सेंटर को कुछ सवाल भी पूछे हैं कि जो सेडिशियस लॉ का सरकार मिसयूज करती है उसके बारे में ये है। तो जीएस पेपर टू से इसको हम लोग कवर करने वाले हैं। दूसरा टॉपिक जो रहने वाला है that would be about NHRC, मतलब नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, जो वेस्ट बंगाल में जो वायलेंस हुए थे इलेक्शन के बाद उससे के बारे में है ये है, थोड़ा इसको देखेंगे हम लोग, जीएस पेपर टू से कवर करेंगे। अगला जो है वो इंडिया और चाइना के बीच में है, कैसे जो है लद्दाख में, ईस्टर्न लद्दाख में जो इश्यूज हुए थे उसके रिगार्डिंग दोनों के बीच में जो बातचीत चल रही है उसके बारे में बात करेंगे। तो जीएस पेपर टू में इंटरनेशनल रिलेशनशिप से इसको हम लोग कवर करने वाले हैं। अगली जो न्यूज़ रहेगी वो कोरोना से रिलेटेड है, वो वुहान लैब जो थियरी है काफ़ी टाइम से जो है ये इसको काफ़ी प्रोमिनेंस मिल रहा है, तो इसके बारे में बात करेंगे कि लैब के बारे में जो है डब्ल्यू एच ओ ने क्या बोला है, ठीक है, तो इसके चीफ ने कुछ बोला है तो थोड़ा उसके बारे में देखेंगे। तो जीएस पेपर टू और थ्री से इसको हम लोग कवर करेंगे। अगली जो न्यूज़ रहने वाली है that would be from the page number 17 and it is about inflation. देखिए आरबीआई हाँ, अपना, अपना जो है ना मंथली एक रिपोर्ट निकालता है, उस मंथली रिपोर्ट में जो है कुछ इन्फ्लेशन को लेके कुछ बोला गया है, ठीक है। इन्फ्लेशन मतलब महंगाई, इसको लेके आरबीआई ने क्या बोला है, क्या आरबीआई के ऑब्जर्वेशन है, इसके बारे में देखेंगे फ्रॉम जीएस पेपर थ्री। और जो हमारा एडिटोरियल रहेगा that would be about the post pandemic doctors, ठीक है, ये आज का एडिटोरियल है, थोड़ा इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। लेकिन एक एडिटोरियल मैंने जो है वो द हिंदू से भी लिया हुआ है, अच्छा एडिटोरियल था। तो ये दिया हुआ जो है पुलिस रिफॉर्म के बारे में है और पुलिस इन्वेस्टिगेशन के बारे में है, और कैसे पुलिस इन्वेस्टिगेशन के अंदर जो है courts, specially high courts intervention करते हैं उसको लेके है, और कैसे सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट्स को और, और लोअर कोर्ट्स को कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हैं पुलिस इन्वेस्टिगेशन के रिगार्डिंग, उसके बारे में हम लोग वो एडिटोरियल पढ़ेंगे काफ़ी डिटेल में, ठीक है। तो आप वहाँ पर जाके वो कर सकते हो। हमेशा की तरह आज फिर मैं बोलना चाहूँगा that you should know your syllabus. जब भी आप न्यूज़पेपर पढ़ने जाओगे तो आपका सिलेबस आपको हमेशा गाइड करेगा कि आपको क्या पढ़ना चाहिए और क्या नहीं पढ़ना चाहिए। ये जो एनालिसिस हम आपके लिए लेके आते हैं रोज़ फ्री में लेके आते हैं, लेकिन इसमें कुछ रिसोर्सेज लगते हैं, तो अगर आप हमें हेल्प करना चाहते हो फाइनेंशियली तो आप हमें यहाँ पे डोनेट कर सकते हो, गूगल पे कर सकते हो, पेटीएम कर सकते हो। चलिए शुरुआत करते हैं आज के एडिटोरियल की। तो आज हम लोग पहला जो आर्टिकल की शुरुआत करने वाले हैं वो रहेगा सेडिशियस लॉज के रिगार्डिंग। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बोला। देखिए सेडिशियस लॉ का मतलब दोस्तों होता है राजद्रोह, सेडिशन का मतलब होता है राजद्रोह, और एक और वर्ड होता है जिसे कहा जाता है देशद्रोह। देखिए दोनों में फर्क है।
ठीक है, देशद्रोह का मतलब होता है जब किसी कंट्री के अगेंस्ट में खड़े हो जाते हो, आवाज उठाते हो, पूरा देश के अगेंस्ट में आवाज उठाते हो। राजद्रोह का मतलब होता है जब आप सरकार के अगेंस्ट में, यानी कि गवर्नमेंट के अगेंस्ट में। देखिए स्टेट तो जो स्टेट होता है, जो नेशन होता है, जो कंट्री होती है, वो तो परमानेंट होती है, लेकिन गवर्नमेंट तो टेम्परेरी होती है। आज बीजेपी की गवर्नमेंट है, कल को कांग्रेस की होगी, परसों किसी और की होगी, है ना। तो गवर्नमेंट के अगेंस्ट में अगेंस्ट में आवाज उठाना इज अ डिफरेंट थिंग, लेकिन स्टेट के अगेंस्ट में आवाज उठाना, देश के अगेंस्ट में आवाज उठाना इज अ डिफरेंट थिंग। ठीक है, इस चीज़ों को आप समझो। आप सरकार के अगेंस्ट में आवाज़ उठा सकते हो, अगर उसकी पॉलिसी से खुश नहीं है आप सड़क पे आ सकते हो, प्रोटेस्ट करते सकते हो, एज लॉन्ग एज आप वायलेंस नहीं कर रहे हो। ठीक है, आप पीसफुल प्रोटेस्ट कीजिए, पीसफुल तरीके से आवाज़ उठाइए, आपको कॉन्स्टिट्यूशन पूरी तरह से प्रोटेक्ट करता है। लेकिन जैसे ही अगर आप वायलेंस करोगे तो आपको कोई भी प्रोटेक्ट नहीं करेगा, आपको जेल में डाला जा सकता है। सो डिसो सेडिशियस लॉ जो है कुछ इसी बारे में है। हमारे सेडिशियस लॉ को सबसे पहले 1837 में इंट्रोड्यूस किया गया था बाय ब्रिटिशर्स, जिसे कहा जाता है थॉमस मैकोले ड्राफ्ट। ठीक है, तो पीनल कोड में इसको ऐड किया गया था, लेकिन बाद में इसको यहाँ से हटा दिया गया। फाइनली 1870 में, 1870 में इसको दोबारा से इंडियन पीनल कोड के अंदर में ऐड किया गया। ठीक है, इंडियन पीनल कोड के अंदर ऐड किया गया, मतलब एटीन, 1898 में ऐड किया गया था ये, लेकिन अमेंडमेंट हुआ था, लेकिन जो कोड है वो 1870 वाला है। और इसके अंदर जो सेक्शन ऐड किया गया था वो था, वो था सेक्शन 124A। इसको आप याद रखिए, आपके प्रीलिम्स में ये काम आएगा, क्योंकि यहाँ से वो आपसे पूछेगा, क्योंकि 124A काफ़ी टाइम से न्यूज़ में है, तो आपको एग्जाम में इसी तरह का क्वेश्चन पूछता है वो कि recently 124A was in news, it is related to what. वो आपको दो तीन चीज़ें पूछेगा, पूछेगा social media regulation, IT act, seditious law, तीन चार ऐसे ऑप्शन देगा आपको। तो you should know कि 124A जो है वो sedition law से रिलेटेड होता है। ठीक है, आज भी, आज भी ये इंडियन पीनल कोड के अंदर जो है सेक्शन 124A में ही इंक्लूड किया जाता है। अब इसके अंदर है क्या, देखिए इसके अंदर लिखा गया है, साफ-साफ शब्दों में लिखा गया है, अगर कोई व्यक्ति मतलब हूएवर, अगर आप कोई ऐसे शब्द या बोलते हो या लिखते हो या फिर कोई ऐसा साइन लगाते हो या विजुअल रिप्रेजेंटेशन लिखते हो, जैसे मान लो मैंने कोई टी शर्ट के ऊपर जो है मोदी जी के अगेंस्ट में कुछ लिख डाला, तो वो भी एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन होता है। मैंने कुछ फेसबुक पे अपना स्टेटस लिख दिया है ना, या यूट्यूब पे मैंने कोई वीडियो बना दी, कुछ मैंने बोल दिया सरकार के अगेंस्ट में, किसके अगेंस्ट में, ऐसी सरकार के अगेंस्ट में जिसने कानून के तहत जो एस्टेब्लिश की गई है। अगर मैं सरकार के अगेंस्ट में हेट्रेड फैलाने की कोशिश करता हूं, मतलब नफरत फैलाने की कोशिश करता हूं, या फिर लोगों के मन में सरकार के प्रति डिसअफेक्शन क्रिएट करने की कोशिश करता हूं, तो मुझे जेल में डाला जा सकता है। ठीक है, मुझे इम्प्रिजनमेंट में डाला जा सकता है, मेरे ऊपर फाइन भी लगाया जा सकता है। समझ रहे हो? अगर आपने फेसबुक के ऊपर या व्हाट्सएप के ऊपर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम के ऊपर सरकार के अगेंस्ट में कुछ बोला या कुछ लिखा, ठीक है, तो आपको जेल में डाला जा सकता है under art section 124A of IPC Indian Penal Code.
ये कहता है आर सेक्शन 124 ए, जिसे कहा जाता है सेडिशियस एक्ट, ठीक है। तो आपके बारे में इसको थोड़ा पता है। अब इसका मिसयूज करती है सरकार, देखिए बहुत बार, है ना। आपने मोदी जी के अगेंस्ट में कुछ लिखा, सरकार की पॉलिसी में अगेंस्ट लिखा, तो सरकार आपके ऊपर Sedition law लगा देती है, खामखा आपको जेल में डाल देती है। और एक बार आपके ऊपर ये केस लग जाता है, आपको बेल बड़े मुश्किल से मिलेगी, और अगर आपके पास ये एक बार चार्ज लग गया ना तो आपको सरकारी नौकरी भी नहीं मिलेगी। तो बहुत सारी प्रॉब्लम है यहाँ पे, ठीक है। तो किसी के ऊपर लगाया जा रहा है, जैसे मान लो किसी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट अगर प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो उनके ऊपर भी डाल दिया, अभी किसानों के ऊपर लगा दिया, काफ़ी सारे फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जेएनयू में कई सारे स्टूडेंट्स के ऊपर लगा दिया गया, है ना। तो कोई भी अगर सरकार के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट करता है, सरकार के उनके ऊपर ये जो है सेडिशियस एक्ट लगा के उनको जेल में डाल देती है। तो ये तो गलत बात है ना। तो जिस अब क्योंकि इसको किसने इंट्रोड्यूस किया था, इसके अंग्रेज लोगों ने इंट्रोड्यूस किया था, ब्रिटिशर्स ने इंट्रोड्यूस किया गया था। क्यों इंट्रोड्यूस किया था? To suppress the freedom of expression of Indians. जो लोग अंग्रेजों के खिलाफ आवाज उठाते थे, अंग्रेज उनके ऊपर ये चार्ज लगा के उनको जेल में डाल देते थे, ठीक है। देखिए ऐसा बाल गंगाधर तिलक जी के अगेंस्ट में हुआ 1897 में, और 1908 में उनके अगेंस्ट में लगाया गया और उनको जेल में डाल दिया 6 साल के लिए। 1922 में यही गांधी जी के अगेंस्ट भी लगाया गया, गांधी जी को भी सजा सुनाई गई, उनको भी जेल में डाल दिया गया। तो हिस्टोरिकली ब्रिटिशर्स लोग इसका मिसयूज करते थे अपने फायदे के लिए। अंग्रेज तो चले गए, पीछे से 124 ए छोड़ के चले गए। आज सरकार फिर वही काम कर रही है। जो भी सरकार के अगेंस्ट में आवाज उठाता है, सरकार उसको 124 ए के अंदर में जेल में डाल देती है। काफी ज्यादा मिसयूज हो रहा है, इसलिए बहुत सारे लोग जो है सुप्रीम कोर्ट में चले गए हैं against this, and they are demanding from Supreme Court, sir please just abolish this article 124A because this is draconian act and this is introduced by the Britishers in India. तो यार हमारी एक डेमोक्रेसी है, वाइब्रेंट डेमोक्रेसी है, है ना। तो डेमोक्रेसी में इस तरह के कानून का क्या मतलब है? तो सुप्रीम कोर्ट के पास ये डिमांड गई हुई थी। देखिए 1962 में बलवंत सिंह और स्टेट ऑफ पंजाब में एक केस गया था, इसी को लेके उस टाइम पे सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ बोल दिया था कि आप सरकार के अगेंस्ट में कुछ भी बोल सकते हो, आप सरकार के अगेंस्ट में कुछ भी लिख सकते हो, अगर एज लॉन्ग एज वायलेंस नहीं होता है तो उसको सेडिशन नहीं माना जाएगा। हाँ, अगर आपके लिखे हुए से, आपके बोले हुए से वायलेंस होता है तो Sedition law आपके ऊपर लग सकता है। ऐसा साफ-साफ बोला है सुप्रीम कोर्ट ने 1962 में। उसके बावजूद भी सरकार इसका मिसयूज करती है बहुत ज्यादा। जेएनयू वाले केस में, ठीक है, अभी आपको वो, वो स्टैन स्वामी वाले केस भी हुआ था, है ना, जो फादर थे स्टैन स्वामी, जेल में उनकी जो है मृत्यु हो गई अभी 2-3 दिन पहले, कस्टडी में थे वो लोग, है ना, स्टैन स्वामी वाला केस, भीमा कोरेगांव वाले केस में इनको पकड़ा गया था, फार्मर्स के ऊपर भी लगाया गया है, है ना। देखिए सरकार को ये अल्टीमेटली पता है कि कोर्ट इनको छोड़ देगा, फिर भी उनको ऊपर sedition law लगाया जाता है ताकि उनको हरास किया जा सके। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये आंकड़े कह रहे हैं, ये आंकड़े कह रहे हैं। देखिए 2016 में सिर्फ 35 लोगों के ऊपर sedition law लगाया गया था, लेकिन 2019 में यही लगभग 193 लोगों के ऊपर लगाया गया। तो देखिए परसेंटेज कैसे बढ़ रही है, सरकार ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के ऊपर sedition law लगा रही है। इन 193 केस में से सिर्फ 17%, ओनली 17% केस में जो है चार्जशीट फाइल की है पुलिस ने, और उनमें से सिर्फ 3.3% केस में ही कन्विक्शन आया है। मतलब बाकी के बचे हुए 96% लोग टोटली इनोसेंट हैं according to this, according to this fact. तो इसका मतलब ये है कि सरकार इस लॉ का मिसयूज करती है बहुत ही ज़्यादा। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने अभी सरकार से जवाब मांगा है कि सर ये जो अंग्रेज इस कानून को लेके आए थे, क्यों ना हम इसको स्क्रैप कर दें, आपका इसके बारे में क्या कहना है। अब ये देखना रहेगा फ्यूचर में कि सेंटर जो है इसके ऊपर क्या जवाब देती है, ठीक है, वो सारी की सारी चीज़ें हैं। क्योंकि देखिए सरकार का क्रिटिसिज्म करना एक बिल्कुल फंडामेंटल राइट है आपका। अगर आप सरकार को क्रिटिसिज्म नहीं करोगे, अगर आप सरकार की पॉलिसीज के अगेंस्ट हम आवाज़ नहीं उठाओगे, तो इसका मतलब ये डेमोक्रेसी नहीं है ना, फिर तो डिक्टेटरशिप हो गया। क्योंकि गवर्नमेंट पब्लिक के लिए अकाउंटेबल होती है, पब्लिक को, पब्लिक के लिए, पब्लिक को जवाब देना पड़ता है सरकार को। और अगर सरकार पब्लिक की ही आवाज को दबाएगी तो किसको जवाब देगी, है ना। तो ऐसा कहा है सुप्रीम कोर्ट ने, ठीक है। और जब भी इस तरह के केस आते हैं तो आपको हमेशा सुप्रीम कोर्ट का ही फेवर करना चाहिए, सरकार का फेवर नहीं करना चाहिए। सरकार तो आती जाती रहती है, अपने आप को पावर में रखने के लिए बहुत सारी चीज़ें करती हैं, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन को प्रोटेक्ट करने की जो मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो है सुप्रीम कोर्ट की। अपने एग्जाम में भी कभी भी आप आंसर वगैरह लिखो तो हमेशा जो कोर्ट ने बोला है उसकी फेवर कीजिए, ठीक है। चलिए, हालाँकि आप कोर्ट को भी क्रिटिसाइज कर सकते हो कुछ मामले में, ऐसी बात नहीं है, लेकिन क्रिटिसाइज करना और क्रिटिकल एनालिसिस करना दोनों अलग-अलग चीजें होती हैं, ठीक है। क्रिटिसाइज करने का मतलब होता है कि आप गाली दे रहे हो, क्रिटिकली एनालिसिस करने का मतलब यह है कि उस सेम चीज को आप जो है डिफरेंट डायमेंशन से कवर कर रहे हो, अलग-अलग डायमेंशन से उसको सोच रहे हो। That is the meaning of that. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली जो खबर आई है वो आई है आरबीआई से और इन्फ्लेशन से। इन्फ्लेशन का मतलब होता है महँगाई। हर महीने आरबीआई एक मंथली बुलेटिन निकालती है, मतलब मंथली रिपोर्ट निकालती है। उस मंथली रिपोर्ट में सरकार ने इन्फ्लेशन, आरबीआई ने इन्फ्लेशन के बारे में कुछ बातें बोली हैं। देखिए इन्फ्लेशन क्या होता है। इन्फ्लेशन का मतलब होता है जब चीज़ों के दाम बढ़ने लगते हैं, जब प्राइस राइज होने लगता है, ठीक है। अब ये प्राइस जो है किसी भी चीज़ का कई तरीके से हो सकता है, या तो डिमांड बढ़ गई हो, लोग ज़्यादा से ज़्यादा उस चीज़ की डिमांड करने लगे हों। अब जब आप चीज़ की ज़्यादा डिमांड करोगे तो डेफिनेटली उसका प्राइस तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा।
ज़्यादा लोग अगर दुकान वाले के पास जाएंगे एक ही प्रोडक्ट को खरीदने के लिए तो दुकान वाला तो आपसे ज़्यादा प्राइस चार्ज करेगा ना, क्योंकि उसको प्रॉफिट हो रहा है, एज सिंपल एज that. और दूसरा रीजन हो सकता है कॉस्ट पुश। जब उस सामान को बनाने वाले रॉ मटेरियल की कॉस्ट बढ़ जाती है तो उस सामान का भी कॉस्ट बढ़ जाता है, तो उसकी वो तो वो भी महंगाई हो जाती है। जैसे अगर आप जूता बनाते हो, शू बनाते हो, और शू बनाने के लिए आपको क्या चाहिए, आपको लेदर चाहिए होता है। अगर लेदर का ही प्राइस बढ़ जाएगा तो इसका मतलब शू का भी प्राइस बढ़ जाएगा। इसी से इन्फ्लेशन होती है। दो तरीके होते हैं इन्फ्लेशन के, या तो डिमांड पुल या फिर कॉस्ट पुश। मतलब लोगों के पास अगर पैसा ज्यादा आएगा, मनी सप्लाई, तो लोग ज्यादा डिमांड करेंगे। मनी आएगी तो लोग ज्यादा डिमांड करेंगे, और अगर लोग ज्यादा डिमांड करेंगे तो इन्फ्लेशन आएगा, ठीक है। और इस मनी को कंट्रोल करना किसके हाथ में होता है? आरबीआई के हाथ में होता है। जैसे repo rate, reverse repo rate, bank rate, बहुत सारे टूल होते हैं जिससे आरबीआई हमारे कंट्री के अंदर इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर सकता है, मनी सप्लाई को कंट्रोल कर सकता है। तो इन्फ्लेशन को जो कंट्रोल करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ये होती है आरबीआई की। और आरबीआई ने एक टारगेट रखा हुआ है, वो कितना टारगेट है? Four percent plus minus two. समझ रहे हो? मतलब अगर इन्फ्लेशन अगर दो के बीच में और छह के बीच में है, इसका मतलब इन्फ्लेशन हेल्दी है। देखिए इन्फ्लेशन भी बेनिफिशियल होती है, लेकिन अगर वो लिमिट में रहे। लेकिन अगर वो सिक्स परसेंट से ज़्यादा हो जाती है तो इन्फ्लेशन हमारी कंट्री के लिए काफ़ी डेंजरस होती है। और इस समय इन्फ्लेशन जो है वो छः परसेंट से ज़्यादा जा चुकी है। तो आरबीआई का इसके बारे में क्या कहना है? आरबीआई का कहना है कि इन्फ्लेशन इसलिए बढ़ा है कि सेकंड वेव के बाद अब जो इकोनॉमी थोड़ा थोड़ा खुलना शुरू हुई है उसकी वजह से लोग डिमांड करने लगे हैं और डिमांड करने से प्राइस बढ़ने लगा है। दूसरा रीजन क्या है? Low recovery in manufacturing sector. Manufacturing sector की देखिए, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जो है रिकवरी करने में समय लगता है, वो दो दिन में रिकवर नहीं हो सकता, तो इसकी वजह से भी इन्फ्लेशन बढ़ा है। तीसरा क्या है? सप्लाई शॉक्स, क्योंकि सेकेंड वेव चल रही थी इसी वजह से सामान सप्लाई नहीं हो पा रहा था, ट्रांसपोर्ट बंद था, तो क्योंकि सप्लाई नहीं हो पा रही थी रॉ मटेरियल की, इसलिए फिनिश्ड प्रोडक्ट भी, फाइनल प्रोडक्ट भी महंगा हो गया, ठीक है। और आरबीआई ने यह भी बोला है कि अभी जो महंगाई वाला ट्रेंड है कुछ समय चलेगा, अभी तीन चार महीने और यही महंगाई चलेगी, बढ़ेगी, क्योंकि जब तक खरीफ की फसल मार्केट में नहीं आती ना तब तक महंगाई बढ़ेगी। लेकिन एक बार खरीफ की फसल अगर महंगाई आ जाएगी मार्केट में तो इन्फ्लेशन अपने आप ही कम हो जाएगा। ऐसा किसका कहना है? आरबीआई का कहना है। लेकिन हमेशा जब भी मैं इकोनॉमी के टॉपिक करवाता हूँ आपको एक ही बात बोलता हूँ, जब तक आपको इकोनॉमी के टॉपिक समझ में नहीं आएंगे न्यूज़पेपर से, जब तक आप अपनी बेसिक टर्म्स को क्लियर नहीं करोगे, ठीक है, न्यूज़पेपर से आपको तब तक इकोनॉमी वाला सेक्शन समझ में नहीं आता है। तो आप पहले अपने इकोनॉमी वाले बेसिक टर्म्स को क्लियर कीजिए, बेसिक पोर्शन कवर कीजिए। आप एनसीईआरटी से स्टार्ट कर सकते हो या कुछ इस तरह की टर्म्स होती हैं आप उसको गूगल कर सकते हो, ठीक है। तो गूगल प्लस एनसीईआरटी आपके सामने ये चीज़ें हैं जहां से आप कवर करिए। यहां से कवर करने के बाद फिर आप न्यूज़पेपर पढ़ोगे ना, इकोनॉमी वाला सेक्शन आपको अच्छे से समझ में आएगा। चलिए अगली न्यूज़ है वो चाइना से। देखिए आप, हम सबको पता है कि जो जे एंड के के अंदर जो लद्दाख वाला रीजन है, यहाँ पे कुछ इशू क्रिएट हो गए थे इंडिया और चाइना के बीच में, स्पेशली गलवान, गलवान वैली आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, गलवान वैली। यहीं पे एक जगह है जिसका नाम है हॉट स्प्रिंग, और यहाँ पे एक जगह है जिसका नाम होता है गैंगचोक, ठीक है, गैंगचोक। अब यहाँ पे इस साइड में चाइना ने अपने सोल्जर्स को तैनात कर दिया था, उसके जवाब में इंडिया ने अपने सोल्जर्स को यहाँ पे तैनात कर दिया था, जिसकी वजह से काफ़ी टेंशन हो गई थी। 20 सोल्जर्स की जो है जान भी चली गई थी क्लैश में, है ना, इस सब बात का सबको पता है। उसके बाद इंडिया और चाइना ने डिस्कशन स्टार्ट किया था डिसएंगेजमेंट के लिए, और कुछ डिसएंगेजमेंट हुआ भी। चाइना ने अपने सोल्जर्स को वापस बुलाया और इंडिया ने अपने सोल्जर्स को वापस बुलाया, लेकिन अभी भी कई जगह ऐसी हैं जैसे हॉट स्प्रिंग हो गया, जैसे गैंगचोक हो गया, है ना, यहाँ पे अभी भी चाइना के सोल्जर्स बैठे हुए हैं, वो वापस जाने का नाम ही नहीं ले रहे हैं, जिसकी वजह से अभी भी टेंशन बनी हुई है। तो अभी मीटिंग थी, कहाँ पे मीटिंग थी? एससीओ की मीटिंग थी। एससीओ, एससीओ की मीटिंग कहाँ थी? देखिए ये कंट्री है ताजिकिस्तान। ताजिकिस्तान की जो कैपिटल है वो है दुशांबे। दुशांबे के अंदर एससीओ की मीटिंग थी। एससीओ मतलब शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जो 2003 में बन के तैयार हुआ था, मतलब 2003 से स्टार्ट है। इसके अंदर 8 मेंबर हैं। इनिशियली इसके अंदर 6 मेंबर थे, China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan और उज्बेकिस्तान। लेकिन 2017 में इसमें इंडिया और पाकिस्तान को भी ऐड कर लिया गया था, ठीक है। शंघाई कॉरपोरेशन में टोटल 8 मेंबर हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे जो है दोनों कंट्रीज के, अ, जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनकी मीटिंग थी, उन्होंने आपस में बातचीत किया और उन्होंने कहा कि पेंगोंग सो लेक और गलवान से जो डिसएंगेजमेंट हुआ है वो डिसएंगेजमेंट दूसरी जगह से भी होना चाहिए। कहाँ? जैसे हॉट स्प्रिंग, गोरगा पास, डेपसांग, डेंगचोक, ये भी वहीं पे हैं जगह जहां से डिसएंगेजमेंट नहीं हुआ है, ठीक है। तो एग्जाम में आपसे कहाँ कैसे क्वेश्चन पूछेंगे? एग्जाम में आपसे बोलेंगे कि recently hot spring, Gorga pass, Depsang, it was in news, तो ये कौन सी स्टेट में पड़ता है? They will ask you that kind of question in your UPSC. तो they will give options like Arunachal Pradesh, Sikkim, Uttarakhand, J and K. आपको पता होना चाहिए ये जो है जे एंड के के अंदर है, या लद्दाख भी कह सकते हो, अब तो सेपरेट यूनियन टेरिटरी हो गई है, है ना। इस तरह से क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इन्होंने यही कहा है, देखिए 1993 और 1996 में इंडिया और चाइना के बीच में अग्रीमेंट हुआ था, जिसमें यह कहा गया था कि बॉर्डर के ऊपर हम लोग मिनिमम सोल्जर्स रखेंगे, मिनिमम, लेकिन उसका वायलेशन किया गया है। तो चाइना बार, इंडिया जो है बार बार चाइना को यही बात बोल रहा है कि 93 और 96 वाले अग्रीमेंट की आप रिस्पेक्ट कीजिए, अपने सैनिकों को वापस बुलाइए। चाइना ने भी कहा है कि इंडिया की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सिर्फ चाइना की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। तो देखना रहेगा फ्यूचर में इनके बीच में और क्या एंगेजमेंट होते हैं, क्या बातचीत होती है। चलिए ठीक है, अभी आपको पता है कि वेस्ट बंगाल में इलेक्शन थे, इलेक्शन में वेस्ट बंगाल में जो टीएमसी यानी कि जो ममता जी की सरकार थी वो जीत गई, बीजेपी की सरकार वहाँ पे हार गई, लेकिन उसके बाद वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वायलेंस हुआ, वायलेंस हुआ जिसमें कई सारे लोग मर गए, औरतों का कईयों का रेप भी हुआ, उनको फिजिकली हरास किया गया, वो सारी की सारी चीज़ें हुई और ये मामला चला गया। देखिए कोर्ट में मामला गया वो तो अलग ही बात है, लेकिन ये मामला जो है ह्यूमन राइट कमीशन के पास भी गया, जिसे कहा जाता है NHRC, national human right commission. इसलिए नेशनल ह्यूमन राइट जो कमीशन वो न्यूज़ में था। ये इसको आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, वायलेंस हुआ, क्यों वायलेंस हुआ, कौन कौन इसमें थे, किसने किसी को मारा, नहीं नहीं, वो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है एनएचआरसी क्या है। एनएचआरसी जो है it is a statutory body जिसको protection of human right act 1993 के तहत इसको एस्टेब्लिश किया गया था, क्योंकि Paris principle of human right 1991 में यूनाइटेड नेशन के अंदर पास किया गया, तो इसको इंडिया में पास करने के लिए हम लोग इंडियन लॉ लेके आए 1993 में, ठीक है। एनएचआरसी क्या कर सकता है, एनएचआरसी किसी भी केस को इन्वेस्टिगेट कर सकता है जहां पे इसको लगता है कि ह्यूमन राइट का वायलेशन हो रहा है। तो ये जो है बंगाल वाले वायलेंस को भी इन्वेस्टिगेट कर रहे थे। एनएचआरसी के जो मेंबर होते हैं वो कंट्री में किसी भी प्रिजन को जो है वहां पे जा सकते हैं, किसी भी प्रिजन में विजिट कर सकते हैं, उसको सर्वे कर सकते हैं, उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं और उसके बाद वहां की उसकी रिपोर्ट को इशू कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद एनएचआरसी की जो ऑब्जर्वेशन होती है, एनएचआरसी उसके बेसिस पर रिकमेंडेशन देता है, प्रेसिडेंट को रिकमेंडेशन देता है और प्रेसिडेंशन, प्रेसिडेंट जो है इसकी रिकमेंडेशन की रिपोर्ट जो है वो पार्लियामेंट के अंदर पेश करते हैं। तो एनएचआरसी की ये कुछ पावर्स होती हैं। हालांकि एनएचआरसी की कई जो है कई वीकनेस भी हैं, जैसे आर्मी वाले जो मामले में दखलंदाजी नहीं कर सकते, एनएचआरसी जो है वो किसी प्राइवेट केस में जो है दखलंदाजी नहीं कर सकता, और इसकी जो रिकमेंडेशन होती है वो बाइंडिंग नहीं होती हैं, वो सिर्फ और सिर्फ सजेशन दे सकते हैं, ठीक है। तो एनएचआरसी ने ही वेस्ट बंगाल वाले मामले में जो है इन्वेस्टिगेशन किया था और एनएचआरसी का ये कहना है कि एक्चुअली यहाँ पे वायलेशन हुआ है ह्यूमन राइट का और ये मामला सीबीआई के पास जाना चाहिए। अब ये मामला सीबीआई के पास जाएगा, देखना रहेगा सीबीआई इसके अंदर क्या एक्शन लेती है और क्या वेस्ट बंगाल सरकार का इसके ऊपर रिएक्शन रहता है, वो थोड़ा फ्यूचर में देखना रहेगा, इंटरेस्टेड रहेगा वो काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। चलिए, ये जो एडिटोरियल लिया है वो द हिंदू से लिया है, द हिंदू भी आपके साथ शेयर कर दिया गया। अच्छा एडिटोरियल था इसलिए मैंने सोचा कि इसको मैं आपको इंक्लूड करवा ही देता हूँ। देखिए, पुलिस से रिलेटेड ये मामला है, तो हमारी जो इंटरनल सिक्योरिटी है और जस्टिस सिस्टम है, क्रिमिनल सिस्टम है, उसके रिगार्डिंग ये एडिटोरियल यहाँ पे लिया गया है। देखिए, मोस्टली लोग क्या समझते हैं, वो पुलिस को करप्ट समझते हैं, ठीक है, और मोस्टली लोग पुलिस से डरते हैं क्योंकि कई बार पुलिस जो है वो गलत एक्टिविटी में इन्वॉल्व होती है। लेकिन इसका एक मतलब ये नहीं है कि पुलिस हर समय गलत होती है। कई बार ऐसे केस सुनने को मिलते हैं पुलिस गलत होती है। जैसे अमेरिका में आपने देखा होगा कि एक पुलिस ऑफिसर ने एक, एक, एक ब्लैक आदमी की जो है गले पे बैठ के उनकी जान चली गई थी, जिसका नाम था जॉर्ज फ्लॉयड, है ना। जॉर्ज फ्लॉयड वाला केस आपने सुना होगा, जिसके बाद अमेरिका में बहुत सारे प्रोटेस्ट हुए थे, है ना, ब्लैक लाइव्स मैटर और वो सब। जॉर्ज फ्लॉयड। इसी तरह का एक केस तमिलनाडु के अंदर भी काफ़ी फेमस हुआ था, जिसमें एक बाप और उसकी बेटी की जो है पुलिस कस्टडी में उसको इतना ज़्यादा पीटा गया, मारा गया, उनकी जो है डेथ हो गई, कस्टोडियल डेथ हो गई। तो इस तरह के मामले जब भी सामने आते हैं तो चाहे वो, अ, कोर्ट हो, चाहे वो आम आदमी हो, पुलिस के लिए उनके मन में गुस्सा होता है और वो पुलिस को जो है करप्ट बोलते हैं और पुलिस के ऊपर सारा ब्लेम डालने की कोशिश करते हैं, है ना। तो ये एक सिंपल सा मामला है, हम सबको इसका पता है। पुलिस का काम होता है किसी भी स्टेट के अंदर लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना। कई बार वो सक्सेसफुल होती है, कई बार नहीं भी हो पाती है, दैट्स अ सेपरेट केस, ठीक है। चलिए, तो जब भी कोई क्राइम होता है, पुलिस का काम होता है उसको इन्वेस्टिगेट करना, इन्वेस्टिगेशन करना। और इन्वेस्टिगेशन कौन करता है? जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होता है, है ना। वो कोई एएसआई हो सकता है, एसआई हो सकता है, एसीपी, कोई भी ऑफिसर हो सकता है। और उस ऑफिसर के पास कुछ पावर्स होती हैं कि वो किसी को भी उस केस से रिलेटेड किसी को अरेस्ट कर सकता है, है ना, किसी के घर में जाके किसी को ऑफिस को सर्च कर सकता है अगर वो केस से रिलेटेड है तो, और किसी भी आदमी से क्वेश्चन कर सकता है जो भी उस केस को सोल्व करने में उसकी हेल्प कर सकते हैं। तो ये इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के पास कुछ पावर होती है, ठीक है। तो हमारे जो कोर्ट होते हैं वो समझते हैं कि पुलिस की तरफ उनका एटीट्यूड थोड़ा ठीक नहीं है, उनको लगता है कि पुलिस करप्ट है और पुलिस लोगों को हरास करती है। इसलिए कई बार जो हाई कोर्ट्स होते हैं, स्पेशली हाई कोर्ट का मामला है ये, हाई कोर्ट जो है वो इन्वेस्टिगेशन के अंदर दलक दखल अंदाजी करते हैं और जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होता है ना उसको, उसको जो है डायरेक्शन देते हैं कि आप किस, आपने ये आद, फलां आदमी को अरेस्ट क्यों किया, फलां आदमी से क्वेश्चंस क्यों पूछे। इसकी वजह से जो इन्वेस्टिगेशन है वो हैम्पर होती है, है ना। देखिए यार, ये सब करना पड़ता है इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को, किसी से पूछताछ करनी पड़ती है, किसी के घर जाना पड़ता है, वो सारी चीज़ें करनी पड़ती है ना, तभी तो किसी केस का अ-, असली मैटर सामने आएगा, तभी तो कोई केस सोल्व हो जाएगा। लेकिन अगर कोर्ट बार बार उसको बोलेगा ना कि आप ये क्यों कर रहे हो, क्या कर रहे हो, कहाँ जा रहे हो, क्यों, तो उससे जो है इन्वेस्टिगेशन हैम्पर होती है, ठीक है, इन्वेस्टिगेशन के अंदर इंटरप्शन आता है। तो ये सारे का सारा मामला जो है सुप्रीम कोर्ट भी देख रहा था। तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाई कोर्ट्स को क्या बोला है, हाई कोर्ट को साफ-साफ शब्दों में सुप्रीम कोर्ट ने इंस्ट्रक्शंस दी हैं that you do not have any authority to interfere in the working of investigation officer, कि आप किसी भी इन्वेस्टिगेशन के अंदर इंटरफेयर नहीं कर सकते। यह पुलिस का मामला है, उसको अपने हिसाब से करने दीजिए। एक बार जब पुलिस जो है चार्जशीट दाखिल करेगी, वो मामला आपके पास आएगा, फिर आप उस मामले को देखिए, उससे पहले नहीं। ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट्स को साफ-साफ बोला है, ठीक है। तो ये जो कोर्ट इंटरवेंशन करता है ना, it is not needed Not only needed, it is also not lawful. ठीक है, तो पुलिस जब भी किसी मामले की सुनवाई करती है तो उसमें प्रॉपर हायरार्की होती है। कोई भी जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है तो एक इन्वेस्टिगेशन के ऊपर कम से कम दो सीनियर ऑफिसर होते हैं जो उसको सुपरवाइज करते हैं, और किसी किसी बहुत खास मामले में तो है तीन तीन सुपरवाइजर भी होते हैं। तो इतने ज़्यादा सुपरविजन के बाद भी अगर पुलिस गड़बड़ कर देती है तो वो एक अलग मामला हो जाता है। लेकिन ऐसा केस बहुत कम होते हैं। जब देखिए एक दो केस तो सामने आ ही जाते हैं, वो तो हमेशा रहता ही है ना, वो तो अलग बात है। लेकिन देखिए अगर देखा गया, देखो बाई चांस की बात है, बाई चांस अगर उसके जो सुपरवाइजर ऑफिसर्स हैं अगर वो भी अगर ढंग से कंडक्ट नहीं कर रहे हैं पूरे अफेयर को, तो वो मामला जुडिशरी के अंदर चला जाएगा, है ना। लेकिन इन्वेस्टिगेशन से पहले कोर्ट को इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। देखिए अगर कोई इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर अगर वो मिसकंडक्ट करता है तो जो अग्रीव्ड पार्टी होती हैं, जो अ, मतलब जिसके ऊपर वो केस होता है, तो उसके पर पास जो है कई सेफगार्ड होते हैं। अगर मान लो मेरा कोई केस है और मुझे लगता है कि पुलिस मिसकंडक्ट कर रही है, तो मेरे पास कुछ सेफगार्ड होते हैं जुडिशरी के को लेके। जैसे एफआईआर लिखना मैंडेटरी होता है, पुलिस आपको एफआईआर लिखने से मना नहीं कर सकती। तो ये भी तो कहीं ना कहीं लोगों को सेफगार्ड दिया गया है। देखिए एक बार अगर पुलिस ने एफआईआर लिख दिया तो पुलिस उसके अं-, उसके मामले में इन्वेस्टिगेशन करने के लिए बाइंड बाउंड हो जाती है। तो एफआईआर लिखना मैंडेटरी है, ठीक है। तो ये भी आम आदमी को काफ़ी सहूलियत दी गई है कोर्ट के द्वारा। ये देखिए चीज़ मुझे आज बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ पता चली कि जब भी कोई पुलिस ऑफिसर होता है वो इन्वेस्टिगेशन करता है किसी मामले में, उसको एक डायरी मेंटेन करनी पड़ती है। उस डायरी के अंदर क्या करता है वो अपनी डेली एक्टिविटी लिखता है, ठीक है, पुलिस ऑफिसर कि आज मैंने किसको अरेस्ट किया, आज मैंने किससे सवाल पूछे, कौन से सवाल पूछे, क्यों पूछे, ये डिसीजन मैंने लिया तो इसके पीछे रीजंस कौन कौन से थे। उस डायरी के अंदर हर चीज लिखी जाती है बाय that investigation officer. तो जब भी मामला कोर्ट के पास जाता है और अगर कोर्ट को ऐसा लगता है कि इस इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने या पुलिस ने अपना काम ढंग से नहीं किया, तो कोर्ट जो है उस डायरी के बारे में भी पूछ सकता है और कोर्ट उस डायरी को देख सकता है और उस डायरी के बेसिस पे उस पुलिस ऑफिसर से क्वेश्चंस पूछ सकता है, ठीक है। तो ये भी तो सेफगार्ड होता है ना जनता के पास। तो देखिए जनता के पास कई सारे सेफगार्ड होते हैं, लेकिन ओवरऑल ओवरऑल मामला यही सामने निकल के आता है कि जो हाई कोर्ट होते हैं या जो लोअर कोर्ट्स होते हैं उसको पुलिस के मामले में दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए, उसको अपना काम फ्रीली कर दे देना चाहिए, ठीक है। कंक्लूजन जो है वो उसका क्या निकल के आता है, देखिए कुछ मामले में पुलिस ऑफिसर्स करप्ट हो सकते हैं, कुछ मामले में सीनियर ऑफिसर भी करप्ट हो सकते हैं, या तो वो उनके ऊपर कोई एक्सटर्नल प्रेशर हो किसी मंत्री संतरी का, या फिर वो मॉनेटरी गेन के लिए है ना, ब्राइब वगैरह के लिए भी कर सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पूरे का पूरा सिस्टम करप्ट है।
है ना। आज़ादी के बाद से समझ लीजिए आप, पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया हमारी कंट्री में लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने में। डेफिनेटली कुछ गड़बड़ इधर उधर हो जाती है, लेकिन उसके लिए पूरे सिस्टम को दोष देना is not a good thing, ठीक है। तो ये है आज का जो पूरा मामला था। उसके अलावा जो वो तो द हिंदू का एडिटोरियल था, उसके अलावा जो Indian Express का एडिटोरियल है वो आप पढ़ सकते हो, मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में इसमें नहीं जाऊंगा, लेकिन इसमें बात बोली गई है डॉक्टर्स को लेके, ठीक है। देखिए, पेंडेमिक से पहले डॉक्टर्स का एटीट्यूड कुछ और होता था, पेंडेमिक के दौरान डॉक्टर्स का एटीट्यूड कुछ और है, है ना। डॉक्टर्स को समझ में आ गया है कि इस समाज में डॉक्टर्स की कितनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, डॉक्टर्स को किस तरह की प्रैक्टिस करनी चाहिए, तो उसके माम-, बारे में जो है ये पूरे का पूरा है। जो हम लोग वेस्टर्न मेडिसिन प्रैक्टिस को फॉलो करते हैं, ठीक है, उसके अंदर जो है नई नई रिसर्च होती रहती हैं, नई नई रिसर्च होती रहती है, है ना। तो ये जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हम लोग मेडिसिन को जो अप्लाई करते हैं, अभी इसके अंदर चेंज करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो मेडिसिन काउंसिल ऑफ इंडिया ने कई ऐसी सजेशंस दी हैं कि जो डॉक्टर प्रैक्टिस करते हैं उसके अंदर थोड़े बहुत चेंज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो जिन डॉक्टर्स को हम लोग जो कॉलेज वगैरह में एजुकेशन दी जाती है डॉक्टर्स को, या जो सेमिनार वगैरह लगाए जाते हैं, उनके अंदर चेंज करने की ज़रूरत है। जो मेडिकल प्रोफेशन है उनको जनता के लिए ज़्यादा इमोशनल होना पड़ेगा। देखिए, कोविड के समय में क्या हुआ, कोविड के समय में लोग अकेले पड़ गए, आइसोलेशन में चले गए, तो डॉक्टर उनको एक इमोशनल सपोर्ट प्रोवाइड करा सकता है, है ना। वो, वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे जो है दी गई हैं। और देखिए, जो वेल रिसर्च होती है ना, रिसर्च के बेसिस पे ही डॉक्टर्स को डिसीजन लेने चाहिए, अपने मन से डिसीजन नहीं लेना चाहिए, है ना। कई बार ऐसा देखा गया, जैसे हाइड्रो, हाइड्रो, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन के मामले में देखा गया कि डॉक्टर्स जो है वो लोगों को जो है हाइड्रोक्सीक्लोरिन जो है रिकमेंड कर रहे थे, लेकिन बाद में पता चला कि हाइड्रोक्सीक्लोरिन तो जो है वो कोविड के पेशेंट के लिए फ़ायदेमंद ही नहीं होती है। तो कई बार डॉक्टर भी बिना रिसर्च के जो है लोगों को दवाइयाँ रिकमेंड कर देते हैं जो कि नहीं होना चाहिए, ठीक है। उस, उस दवाई का अगर प्रॉपर रिसर्च होता है, उसकी इफेक्टिविटी के बारे में पता होता है, तभी जो है इसके बारे में पता होना चाहिए। चलिए देखिए, कई बार ऐसा देखा गया है कि जो टेस्ट आते हैं, है ना, जैसे R T P C R test, doctor क्या करते हैं, पेशेंट का टेस्ट करवाते हैं, उस टेस्ट की जो रिपोर्ट आती है उसके बेसिस पे ही जो है दवाई देते हैं। लेकिन कई बार वो के, वो डॉक-, वो जो टेस्ट है ना वो पॉजिटिव आ जाते हैं, लेकिन पेशेंट को सिम्टम्स ही नहीं होते। कई बार पेशेंट को सिम्टम्स होते हैं और टेस्ट पॉजिटिव आ जाते हैं। तो टेस्ट के ऊपर आप लोग हंड्रेड परसेंट रिलाई नहीं कर सकते। डॉक्टर को पेशेंट टू पेशेंट जो है सिचुएशन भी देखनी चाहिए। कोविड के समय में ऐसा देखा गया है कि जो चेस्ट, जो सीटी स्कैन करवाया गया है वो काफ़ी ज़्यादा डॉक्टर लोग करवा रहे थे, जबकि सीटी स्कैन की रिक्वायरमेंट भी नहीं थी। तो डॉक्टर्स भी कई बार जो है वो गलत प्रैक्टिस के अंदर इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो इस एटीट्यूड को भी चेंज करने की ज़रूरत है। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया है, टेलीमेडिसिन का एग्जांपल दिया है, जो एग्जाम में भी आप मेंशन कर सकते हो।
कोविड नाइन्टीन के टाइम पे क्योंकि हर आदमी डॉक्टर डॉक्टर के पास नहीं जा सकता था, डॉक्टर के पास हॉस्पिटल्स में, क्योंकि रिस्ट्रिक्शंस लगी हुई थी, तो डॉक्टर क्या कर रहे थे, पेशेंट्स को या तो वीडियो कॉल कर रहे थे उनको, वीडियो कॉल के थ्रू, है ना, या व्हाट्सएप के थ्रू जो है वो पेशेंट्स को अटेंड कर रहे थे, उनको रिकमेंडेशन कर रहे थे। इसे कहा जाता है टेलीमेडिसिन। देखिए टेलीमेडिसिन का बहुत बेनिफिट होता है। जो रूरल एरियाज हैं, जो जो रिमोट एरियाज है, वहाँ पे तो डॉक्टर नहीं जा सकते, तो टेलीमेडिसिन के थ्रू हम लोग डॉक्टर की सुविधा वहाँ पे भी पहुँचा सकते हैं, रिमोट एरियाज में भी पहुँचा सकते हैं। तो ये जो शुरुआत हुई है पेंडेमिक के टाइम पे टेलीमेडिसिन वाली, इसी प्रैक्टिस को जो है पेंडेमिक के बाद भी कंटिन्यू करना चाहिए, क्योंकि ये अच्छी प्रैक्टिस है, है ना। पेंडेमिक के बाद जब ये चला जाएगा, हम ये जो व्हाट्सएप के थ्रू या इंटरनेट के थ्रू, है ना, ये फैसिलिटी गांव-गांव में पहुंच सकती है अगर सरकार इसको और ज़्यादा पुश करे तो, है ना। तो ये यहाँ पे पूरी चीज़ बताई गई है, ठीक है। तो इस एडिटोरियल को आप थोड़ा सा देख सकते हो, कोई बहुत खास इसमें चीज़ें ऐसी नहीं हैं जो एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें जो इसका क्रक्स था वो मैंने आपको बता ही दिया है, इसके अंदर जो थोड़ी बहुत चीज़ें मेंशन की गई थी आगे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। तो यही था आज का हमारा Indian Express का एडिटोरियल। आई होप आपका एडिटोरियल अच्छा लगा होगा। हमेशा की तरह देखिए एक चीज़ मैं आपको फिर से बोलना चाहूँगा कि जब भी आप एडिटोरियल देखो ना, पूरा वीडियो देखा करो, ऐसे दो मिनट की, चार मिनट की, पाँच मिनट की देखे कोई फ़ायदा नहीं है। कुछ टॉपिक इंटरेस्टिंग होते हैं, कुछ टॉपिक बोरिंग भी हो सकते हैं, लेकिन देखिए बहुत सारी चीज़ें शुरुआत में हमें बोरिंग लगती हैं, लेकिन जब धीरे धीरे हम उसको समझने लगते हैं तो वही चीज़ें हमें उसमें मज़ा आने लगता है। और जब जिस चीज़ की अगर एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, यहाँ पे हर चीज़ इंटरेस्टिंग नहीं है, कुछ सब्जेक्ट बोरिंग लगेंगे, कुछ सब्जेक्ट जो इंटरेस्टिंग लगेंगे, लेकिन जो बोरिंग सब्जेक्ट है वो भी तो आपको पढ़ना पड़ेगा। तो इट्स बेटर कि आप उस बोरिंग सब्जेक्ट को ज़्यादा समय दो ताकि इंटरेस्ट क्रिएट हो। तो कुछ टॉपिक आपको अच्छे लग सकते हैं, कुछ खराब भी लग सकते हैं, लेकिन आपको सारे का सारा देखना चाहिए। Over a period of time जब आप महीना, दो महीना, तीन महीना इस एनालिसिस को कंटिन्यूस देखने लगोगे ना, तो आपको चीज़ें समझ में आने लगेंगी। जो चीज़ें आज बोरिंग लग रही हैं वही चीज़ें फ्यूचर में आपको मज़ेदार लगने लगेंगी, क्योंकि आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होने लगेगी, ठीक है। तो आज के एडिटोरियल में हम लोग इतना ही करेंगे, आ, आ, बाकी हम लोग कल का वेट करते हैं, या फिर देखिए कुछ और तरह की चीज़ें हम लोग लेके आते हैं अपने प्लेटफॉर्म पे, तो वो सारी की सारी चीज़ें हैं। आप हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो जब भी आप इसको देखो, क्योंकि आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं हम लोग। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों को भी चैनल के बारे में बताओ, देखिए सबको बेनिफिट मिलना चाहिए, ठीक है। और बाकी आप हमारे साथ कॉन्टैक्ट में बने रह ही सकते हैं। Thank you very much, all the best and जय हिंद।